अपने पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि ब्रेड फर्स्ट सर्च किस तरह से काम करता है। इसी वीडियो में मैंने एट the end आप लोग को एक एल्गोरिदम भी दिया था, एक स्यूडो कोड लिख कर दिया था, जिससे आपको एक अच्छा आइडिया लग जाएगा कि किस तरह से ब्रेड फर्स्ट सर्च को इंप्लीमेंट किया जा सकता है। तो ये रहा वो स्यूडो कोड, मैं इसको ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ कहाँ पर था। तो ये रहा वो स्यूडो कोड, और इस स्यूडो कोड के अंदर आप लोग देख सकते हो मैंने पूरा एल्गोरिदम लिखा है कि आपको सबसे पहले क्या करना है, सारे के सारे nodes V in the graph V। अब यहाँ पर क्या है, ग्राफ we का क्या मतलब है, G is equal to V एक ग्राफ है जिसके अंदर सारी की सारी वर्टिसेस और एजेस हैं। हम सारी की सारी वर्टिसेस को सबको अनविजिटेड मार्क कर लेते हैं। अगर 100 अनविजिटेड वर्टिसेस हैं हमारे पास तो हम 100 की 100 अनविजिटेड वर्टिसेस को हम मार्क कर लेते हैं, एक एरे के अंदर डाल देते हैं। इसके बाद हम क्या करते हैं, सोर्स नोड को विजिटेड मार्क करते हैं। हम कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, हमने ज़ीरो से स्टार्ट किया था, आप लोग को मालूम होगा अगर आपने पिछला ये वाला वीडियो देखा तो। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, एन क्यू करते हैं अपनी क्यू के अंदर किसको, उस सोर्स नोड को। और उसके बाद जब तक क्यू एम्प्टी नहीं हो जाती तब तक हम ये प्रोसेस रिपीट करते हैं। सबसे पहले तो हम डी क्यू करके एक एलिमेंट को निकालते हैं क्यू के अंदर से। उसके बाद हम सारे के सारे अनविजिटेड नेबर्स जो कि हमने डी क्यू किया एलिमेंट, उसके अनविजिटेड नेबर्स को विजिटेड मार्क कर लेते हैं, यानी कि उनको विजिट कर लेते हैं और उनको एक एक करके क्यू में एन क्यू कर देते हैं। इससे क्यू का साइज बढ़ता जाता है और घटता भी जाता है क्योंकि हम डी क्यू भी कर रहे हैं। जैसे जैसे वाइल लूप चलता जाएगा इवेंचुअली हमारी क्यू जो है वो एकदम यहाँ पर एक ऐसे पॉइंट पर आ जाएगी कि क्यू खाली हो जाएगी हमारी। और ऐसा करने से फिर क्या होगा कि जब हमारी क्यू खाली हो जाएगी तो हमारा जो ब्रेड फर्स्ट सर्च है वो ख़त्म हो जाएगा, यानी कि हमारा प्रोसेस एंड हो जाएगा। हमारे पास जो विजिटेड नोड्स का सेट है वो हमारा final breadth first search traversal होगा। ठीक है, I hope clear है जो थ्योरी है, थ्योरी पार्ट सबको क्लियर है। अब यहाँ पर देखना मैं क्या कर रहा हूँ। देखो यहाँ पर मैंने क्या किया है कि एक वी एस कोड के अंदर एक फाइल बनाई है breadth first search dot C. अब इसके अंदर मैंने क्यू की इंप्लीमेंटेशन को ऑलरेडी इंप्लीमेंट किया हुआ है कि मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता था दोबारा से क्यू बताने के लिए। ये वही कोड है जो कि हमने वीडियो नंबर, आप देख लेना वीडियो नंबर कौन सा है, बट हमारी जो डेटा स्ट्रक्चर्स की Playlist है उसी के अंदर कोई वीडियो है जो क्यू का वीडियो है, उसमें से मैंने ये कोड लिटरली कॉपी पेस्ट किया है CodeWithHarry डॉट कॉम से उठाकर अभी। और ये हमारा एरे इंप्लीमेंटेशन ऑफ क्यू है। अब यहाँ पर आप देखो मैंने लिखा है BFS Implementation. ठीक है, ये जो BFS Implementation मैंने यहाँ पर लिखा है, इसके अंदर मैं यहाँ पर जो है कोडिंग करूँगा। अब यहाँ पर आप लोग देखना मैं क्या करूँगा। सबसे पहला काम जो मैं यहाँ पर करने वाला हूँ वो ये है कि मैं अपने ग्राफ को इनिशियलाइज़ करूँगा। तो जो मेरा ग्राफ है वो कैसा दिखता है और मैं उसका कौन सा इम्प्लीमेंटेशन यूज़ करूँगा, मैं उसका एडजेसेंसी मैट्रिक्स यूज़ करूँगा। तो क्यू को मैंने इनिशियलाइज़ कर दिया है, क्यू बना दिया है, 400 का साइज़ दे दिया है उसको, उसका फ्रंट रेयर ज़ीरो कर दिया है, यानी कि ज़ीरो इंडेक्स वाला कर दिया है। इसके बाद जो एरे है मेरे क्यू का उसको मैंने डायनामिकली बना लिया। अब BFS की इम्प्लीमेंटेशन देखो, यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं लिखूँगा इंट you, और इंट you लिखने के बाद मैं यहाँ पर एक int i is equal to zero लिखूंगा, यानी कि मैं स्टार्ट करूँगा i is equal to zero से, यानी ज़ीरोथ इंडेक्स से मैं स्टार्ट करूँगा। ऐसा करने के बाद मैं क्या करूँगा, जो मेरा विजिटेड एरे है, मैं अपने विजिटेड के अंदर अ, सात नोट्स रखूँगा, क्योंकि मैं सात नोट्स के ग्राफ के साथ काम करने वाला हूँ। और ये एरे क्या करेगा, सब सारे ज़ीरो रहेंगे इसमें, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सात मैंने नोट्स डाल दिए हैं, ठीक है, आठ डाल दिए, सात कर लेता हूँ उसको, ठीक है। तो ये अभी मेरे पास सात नोट्स आ गए हैं, देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, बहुत बढ़िया, ठीक है। और यहाँ पर एंड भी लिख देता हूँ, ठीक है। तो int visited seven is equal to ये इस तरह से मैंने लिख दिया है, और एक खाली एरे मैंने यहाँ पर, अ, इम्प्लीमेंट कर दिया है, ठीक है, इनिशियलाइज कर दिया, सॉरी। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सेवन बाय सेवन की एक एडजेसेंसी मैट्रिक्स बनाऊँगा, और सेवन बाय सेवन की एडजेसेंसी मैट्रिक्स मेरी कुछ इस तरह से दिखेगी। उसको बनाने के लिए मुझे एक ग्राफ को देखना पड़ेगा और उसके हिसाब से मैं बनाऊँगा। तो मैं आ जाऊँगा अपने इस वाले ग्राफ में, और जो मेरा ग्राफ था इसको मैं देखूंगा, जहाँ पर मेरी शक्ल नहीं दिख रही है वहाँ पर आऊँगा। हाँ ये रहा, ज़ीरो से कनेक्टेड है वन टू और थ्री, ठीक है। तो ज़ीरो से क्योंकि वन टू और थ्री कनेक्टेड है, इसलिए इंडेक्स नंबर वन टू और थ्री पर मैं क्या करूँगा, इंडेक्स नंबर वन टू और थ्री पर मैं एक काम करता हूँ, उसको कॉपी करता हूँ यहाँ पर सबसे पहले, और जहाँ जहाँ कनेक्शंस होंगे वहाँ वहाँ पर मैं देखो यहाँ पर क्या है, ज़ीरो वन ज़ीरो कनेक्टेड है वन टू और थ्री से, ठीक है। तो यहाँ पर देखो वन टू और थ्री में मैं वन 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 कर दूंगा, तो यहाँ वन करूँगा, यहाँ वन करूँगा, यहाँ वन करूँगा। इसके बाद वन किस किस से कनेक्टेड है, ये देखो वन है कनेक्टेड थ्री और ज़ीरो से, और तो किसी से कनेक्टेड नहीं है, नहीं और किसी से कनेक्टेड नहीं है, थ्री और ज़ीरो से कनेक्टेड है, तो ज़ीरो से कनेक्टेड है, ज़ीरो वन टू थ्री, एक थ्री से कनेक्टेड है। तो अब देखो इसको मैं जल्दी से कर लेता हूँ, वरना बहुत लंबा खिंच जाएगा प्रोसीजर। मैं जल्दी जल्दी जो है जहाँ जहाँ कनेक्टेड है हमारा जो जो सा नोड, उसको मैं यहाँ पर जल्दी से फिल करके वापस आता हूँ। तो यार फटाफट से मैंने क्या किया, इसको कॉपी पेस्ट कर लिया, और यहाँ पर ये जो ए है ये मेरा एक मल्टी डायमेंशनल एरे है जो कि मेरे ग्राफ को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। एक बार मैंने ये कर दिया, इसके बाद मैं क्या करूँगा कि जो मेरा नोड है जिससे मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, मैं कौन सा नोड से स्टार्ट करूँ, मैं I is equal to zero node से स्टार्ट कर रहा हूँ। तो जो मेरा आई है वहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा परसेंटेज डी, और यहाँ पर परसेंटेज डी लिखने के बाद मैं क्या करूँगा, इसको प्रिंट कर दूंगा आई को, क्योंकि मैं आई से स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। और उसी के साथ साथ मैं विजिटेड आई को वन कर दूंगा, क्योंकि ये जो विजिटेड वाला एरे है ये ट्रैक कर रहा है कि मेरा कौन सा नोड विजिट हो चुका है। तो मैंने विजिटेड आई को वन कर दिया, और उसी के साथ साथ मैंने क्या किया, मैंने आई को प्रिंट कर दिया। इसके बाद मैं एन क्यू कर दूंगा। किसको एन क्यू करूंगा, अपनी क्यू के अंदर एन क्यू करूंगा, इसके इस, इस पर्टिकुलर नोड को, ठीक है, आई को, आई को एन क्यू करूंगा। आई को क्यों मैं एन क्यू कर रहा हूँ, क्योंकि आई के जितने भी कनेक्टेड नोड्स होंगे उनको मैं क्या करूँगा, सबसे पहले विजिट करूँगा, फिर एक्सप्लोर करूँगा। अभी मैंने आई को एन क्यू कर दिया फॉर एक्सप्लोरेशन, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ N Q I for exploration, ठीक है। तो मैंने N Q I for exploration कर दिया। ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, एक वाइल लूप स्टार्ट करूँगा, और वाइल लूप कब तक स्टार्ट करूँगा, मैं कब तक चलाऊँगा वाइल लूप को, जब तक हमारी क्यू जो है एम्प्टी ना हो जाती, तो मैं एम परसेंट क्यू करूँगा। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा while not of is empty queue. मैंने not of is empty queue क्यों लिखा? मैंने ये not of is empty queue इसलिए लिखा क्योंकि जब तक हमारी क्यू खाली नहीं हो जाती हमको ये प्रोसीजर रिपीट करना है। क्या रिपीट करना है? मैं यहाँ पर लिखूँगा इंट यू, मैं यहाँ पर लिखूँगा इंट यू, या फिर मैं इंट नोड भी लिख सकता हूँ, मुझे कन्वेंशन को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। फिर मैं नोड यहाँ लिखूँगा तो मुझे यहाँ भी नोड लिखना पड़ेगा। मैं कुल मिलाकर ये कहना चाहता हूँ आपसे, यू वी लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप नोड भी लिख सकते हो। ये वो नोड है जो कि मैं डी क्यू करूँगा, ठीक है। और डी क्यू को क्या चाहिए? एम परसेंट क्यू, ठीक है, क्यू का एड्रेस चाहिए। नोड के अंदर जो भी क्यू है उसमें सबसे पहला जो एलिमेंट है, यानी कि सबसे आगे जो क्यू में है वो मुझे मिल जाएगा। इसके बाद मैं फॉर लूप चलाऊंगा, आई मैंने ऑलरेडी डिक्लेयर कर दिया, मैं जे डिक्लेयर करूँगा। उप्स, मुझे इंट जे डिक्लेयर करना था, मैंने गड़बड़ कर दी यार, मुझे दोबारा से ये कोड स्निपेट यूज़ करना पड़ेगा। For J is equal to zero, J is less than seven करूँगा। सेवन क्यों करूँगा? क्योंकि सेवन मेरे ग्राफ का साइज़ है, ठीक है, तो ज़ीरो से सिक्स तक ही जाएगा, ठीक है। ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि यार अगर ए नोड जे, अगर ए नोड जे जो है वो बराबर हो वन के, यानी कि नोड कनेक्टेड हो, और उसी के साथ साथ एक और कंडीशन जो हो वो ये हो कि ये नोड विजिटेड ना हो, visited J is equal to equal to zero. ये भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, ये विजिटेड ना हो यानी कि विजिटेड ज़ीरो के बराबर हो। ये मैं बता देता हूँ ये मैंने क्या किया। ये जो पर्टिकुलर कंडीशन का पार्ट है ये ये बता रहा है कि जो हमारा, जैसे मान लो हमारा नोड, मान लो नोड नंबर पहला नोड ही हम एक्सप्लोर कर रहे हैं, ठीक है, मान लो ये वाला एक्सप्लोर कर रहे हैं, तो हम इसके मान लो इस वाले एलिमेंट पे, तो मैं ये देख रहा हूँ कि क्या ये, क्या ये जो जीरो नोड है ये zero one two second node से कनेक्टेड भी है कि नहीं है, क्योंकि अगर कनेक्टेड होगा तभी मैं उस कनेक्टेड नोड को विजिटेड मार्क करूंगा। जैसे मान लो इस केस में कनेक्टेड है जीरो और two, zero one two, zero two connected है, तो मैं जब जीरो को एक्सप्लोर कर रहा हूँ तो मैं टू को विजिटेड मार्क कर दूंगा। समझ लो आप लोग वही प्रोसीजर कर रहे हैं जो मैंने बताया था आप लोगों को, जो मैंने आपको B F S spanning tree के बाद पिछले वीडियो में बताया था, वही प्रोसीजर कर रहा हूँ, डिट्टो, कोई चेंज नहीं है, बस उसको एल्गोरिथमिक वे में लिख रहा हूँ, ज़्यादा टाइप नहीं करूँगा, इसको कॉपी कर लूँगा। किसको मैं प्रिंट करूँगा, मैं यहाँ पर प्रिंट करूँगा जे को। इस बार जे को क्यों प्रिंट करूँगा, क्योंकि जो भी कनेक्टेड होगा मेरे इस वाले नोड से, अगर वो कनेक्टेड है और विजिटेड नहीं है तो मैं डेफिनेटली उसको विजिटेड की लिस्ट में ऐड करूँगा, इसलिए मैं उसको प्रिंट कर रहा हूँ। और उसके बाद उसको विजिटेड मार्क भी कर लूँगा, तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा visited J is equal to one, उसको एज विजिटेड मैंने मार्क कर लिया, और मैं उसको एन क्यू कर दूंगा फॉर एक्सप्लोरेशन, ठीक है। तो जो हमारी क्यू है उसके अंदर मैं इसको क्या करूँगा, एन क्यू कर दूंगा, और ये प्रोसीजर ऑटोमेटिकली बाकी सारे काम खुद से कर लेगा। तो आप अगर इस कोड को रन करोगे तो आपको जो डिज़ायर्ड रिजल्ट है वो मिलना चाहिए। तो यहाँ पर देखो zero one two three four five six मुझे मिल गया। अगर मान लो मैं वन से स्टार्ट करता, अगर मैं वन से स्टार्ट करता I is equal to one से मैं स्टार्ट करता तो देखो one zero two three four five six मिल गया। तो मेरा बी एफ एस बहुत अच्छी तरह से प्रोसीजर काम कर रहा है। मैंने किया क्या है, मैंने यही किया है जो मैंने यहाँ पर लिखा है। मैंने सबसे पहले एक विजिटेड वी नाम का आ, मैंने विजिटेड नाम का ये एरे बनाया और उसके अंदर मैंने सारे एलिमेंट्स को ज़ीरो कर दिया, यानी कि सारे नोड्स को अनविजिटेड मार्क कर दिया। इसके बाद मैंने क्या किया, सोर्स नोड से स्टार्ट किया। इस केस में अभी मैंने वन से स्टार्ट किया, ठीक है। जिस भी नोड से मैं स्टार्ट करूँ मैं उसको विजिटेड मार्क कर दूंगा। यहाँ पर मैंने उसको विजिटेड मार्क कर दिया। विजिटेड मार्क करने के बाद मैं उसको एनक्यू करूँगा फॉर एक्सप्लोरेशन और एक वाइल लूप चलाऊंगा जिसके अंदर मैं ये कहूँगा कि यार सारे के सारे नोड्स के लिए क्या करना है, अगर कनेक्टेड है ये वाला नोड, ये जो मैंने डीक्यू करके लिया है अपनी एक्सप्लोरेशन क्यू में से एक एलिमेंट निकाला है, अगर ये कनेक्टेड है किसी भी एलिमेंट से उसको तो विजिट कर लो और उसी के साथ साथ एनक्यू कर लो फॉर एक्सप्लोरेशन अगर वो विजिटेड नहीं है तो। अगर विजिटेड है तो ये इफ़ चलेगा ही नहीं, ठीक है, क्योंकि ये एंड मैंने इसीलिए लगाया है यहाँ पर। आई होप कि समझ गए होंगे आप लोग, बिल्कुल वही किया है, डिट्टो वही किया है जो कि यहाँ पर मैंने आपको मैनुअली करके दिखाया था, विजिटेड और एक्सप्लोरेशन क्यू नाम का कलेक्शंस बना के। ये क्यू थी और विजिटेड एक एरे था, ठीक है। आई होप क्लियर हो गया आप लोगों को, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। I hope B F S travel में भी मज़ा आया आपको समझने में कि बी एफ एस ट्रैवर्सल किस तरह से यूज़ किया जाता है और किस तरह से निकालोगे, और B F S spanning tree कैसा लगा आप लोग को मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि ये मुझे सबसे आसान तरीका लगता है जब भी मुझे बी एफ एस निकालना होता है किसी भी ग्राफ का, मैं यही अपनाता हूँ, क्योंकि यहाँ पर गलती के चांसेस बढ़ जाते हैं, लेकिन यहाँ पर गलती के चांसेस नहीं बढ़ते हैं। बट कभी-कभी आप लोगों को जो आपकी क्यू है वो पूछी जाती है कि आपने कौन सी क्यू बनाई, आपने विजिटेड नोड्स को किस ऑर्डर में विजिट किया और क्यों किया। तो इस तरह के क्वेश्चंस अगर हैं तो डेफिनेटली आपको ये वाला तरीका अपनाना पड़ेगा। लेकिन just like most of the interview questions, just like most of the objective questions, तो अगर आप लोगों से ये पूछा जाता है कि सिर्फ हमें एक वैलिड BFS ट्रैवर्सल बता दो, तो BFS spanning tree आप लोग जो है यूज़ कर सकते हो और अपना काम जो है जल्दी से निपटा सकते हो। सो आई होप कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक ये Playlist एक्सेस नहीं करी है तो उसको ज़रूर एक्सेस करना। इसके अंदर सारा का सारा डी एस ए मैंने डाल लगा है, सारे के सारे टॉपिक्स ऑलमोस्ट कवर हो चुके हैं, जो एक दो टॉपिक्स बचे हैं वो भी बहुत जल्दी कवर हो जाएंगे। अ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.